Hello friends, welcome to my channel. आज मैं आपको इस तरह के बच्चे की स्वेटर बनाना बताऊंगी। ये चार साल के बच्चे के लिए स्वेटर बनाना है और इसको मैं गले से स्टार्ट करूँगी। तो इसके लिए मुझे टोटल सेवेंटी सेवन फंदे चाहिए। ट्वेंटी जो है बैक, ट्वेंटी वन जो है बैक पार्ट के लिए और ट्वेल्व ट्वेल्व दोनों बाजू के लिए और आगे के लिए सिक्सटीन सिक्सटीन। तो इस तरह से हम एक एक फंदा आगे कर लेंगे और ये हमारे टोटल सेवेंटी सेवन फंदे हैं। और इसके लिए मैं ओसवाल की तीन पलाई की वूल यूज़ कर रही हूँ। तो सबसे पहले हम इस तरह से एक एक फंदा आगे कर लेंगे और गैरेज को जो है हम सेवन नंबर पे सेट कर लेंगे। इस तरह से एक सिलाई लगा लेंगे, फिर इसमें हम गैरेज हुक और वेट लगा लेंगे। इस तरह से। अब इसमें जितना चौड़ा आप बॉर्डर रखना चाहो उतना चौड़ा आप इसको मैं बना लीजिए। मैं एटीन सिलाइयाँ लगा रही हूँ इसमें और इसको सेवन नंबर पे सेट कर लिया है। इस तरह से हम एटीन सिलाइयाँ लगा लेंगे। इस तरह से ये हमारी अठारह सिलाइयाँ जो है वो कंप्लीट हो गई है। अब इसमें बीच में रोड इस तरह से रख के और जो पीछे फंदे हैं उनको हम आगे कर लेंगे और इसको इस तरह से डबल कर लेंगे। हम जैसे हम डबल बॉर्डर बनाते हैं उसी तरह से हम इसको डबल कर लेंगे इस तरह से। और यहाँ पे डबल करते टाइम हमें ध्यान रखना है जो खाली फंदे हैं उनमें हम ये वाले फंदे जो डाल रहे हैं तो कोई फंदा निकल छूटना नहीं चाहिए, सारे फंदे हम इस तरह से इसको डबल कर लेंगे। इस तरह से ही हमने डबल कर लिया। अगर कोई फंदा निकला हो, जैसे ये वाला फंदा हमारा निकल गया तो इसको भी हम उठा लेंगे और हाँ, इसको दस नंबर पे सेट कर लेंगे गैरेज को इस तरह से और दो सिलाइयाँ लगाएंगे, वन और टू। इस तरह से हमारे ये दो सिलाइयाँ लगा लिया। अब हमें जो हमारे बैक पार्ट के जो फंदे हैं ट्वेंटी वन फंदे, ये वाले फंदे जो है ट्वेंटी वन फंदे, इनको हम छोड़ेंगे और साइडों के जो फंदे हैं उनको हम वेस्ट धागे में निकाल लेंगे। तो इस तरह से हम काउंटिंग कर लेते हैं इनको इस तरह से।
बीच में जो ट्वेंटी ट्वेंटी वन फंदे होंगे हम उन्हीं को छोड़ेंगे और दोनों साइडों से जो फंदे होंगे हमारे उनको हम अलग से वेस्ट धागे में निकाल लेंगे। पहले एक साइड के फंदे निकालेंगे, फिर बीच में ट्वेंटी फंदे छोड़ेंगे और दूसरी साइड के फंदे भी हम निकाल लेंगे। ज़ीरो के, जो हमारा सेंटर में ज़ीरो आता है, ज़ीरो के टेन एक साइड से और टेन दूसरी साइड से, तो हम इस तरह से ट्वेंटी वन फंदे हो जाएँगे वो हमारे। और दोनों साइडों से जो फंदे बचेंगे हमारे उनको हम इस तरह से वेस्ट धागे से निकाल लेंगे, इस तरह से। दोनों साइड से हमारे अट्ठाईस अट्ठाईस फंदे होंगे। इस तरह से ये बीच वाला हमारा बैक का पार्ट बचा हुआ है फंदे, इसको हम इस तरह से दोनों साइड से जाली डालते हुए जितनी हमें आर्म होल की लेंथ चाहिए उतना कर लेंगे। दो फंदे हम आगे इस तरह से बढ़ा लेंगे और बीच में एक एक जाली डाल देंगे इस तरह से। जो खाली फंदा हुआ है उसको भी हम आगे कर लेंगे और फिर दो सिलाइयाँ लगाएंगे। गैरेज हुक को आगे कर लेते हैं इस तरह से, वन टू। फिर से जो लास्ट के दो फंदे उनको हम आगे करके एक फंदे का गैप देके उनको आगे कर लेंगे, शिफ्ट कर लेंगे इस तरह से। लास्ट वाले जो दो फंदे उनको हमें ट्रांसफ़र करना है और जो बीच का वाला फंदा है उसको हम आगे करके दो सिलाइयाँ लगा लेंगे फिर से, वन टू। इस तरह से यहाँ से फिर से हम इसी तरह से करेंगे। दो फंदे आगे किए, दोनों साइड से दो दो फंदे आगे कर लिए और जो एक फंदा खाली हुआ उसको भी आगे करके इस तरह से, इस तरह से। इसी तरह से हम इसमें पच्चीस जालियाँ डालेंगे, छब्बीस जालियाँ, तो हमारे जो है दोनों साइड छब्बीस फंदे जो है वो इंक्रीज़ हो जाएंगे। इस तरह से अब हमारे यहाँ पे जो है टोटल सेवेंटी थ्री फंदे हो गए हैं। हमारे जो पहले थे बारह फंदे, नहीं सॉरी इक्कीस फंदे थे हमारे, उसके बाद दोनों साइडों से हमें छब्बीस जालियाँ डाली है तो छब्बीस छब्बीस फंदे जो है वो हमारे इंक्रीज़ हो गए हैं। तो फिफ्टी टू फंदे पहले इन बाद में हमारे इंक्रीज़ हुए, तो टोटल हमारे सेवेंटी थ्री फंदे हो गए हैं। अब इसी तरह से जितनी आपको लेंथ रखनी है उसके अकॉर्डिंग आप इसको प्लेन प्लेन बनाते रहिए।
इस तरह से इतना जो है ये हमने प्लेन बनाना है। तो इतना बनाने के इतना मैंने बना लिया है। ये अभी अठारह इंच है तो बनने के बाद ये लगभग सत्रह या साढ़े सोलह के बीच में रहेगा क्योंकि अभी इसको हैंग किया हुआ है। तो इस तरह से हमने ये बना लिया है। और जैसे ये सत्रह इंच बनाया उसके बाद एक इंच जो बनाना है उसको हमें सेवन नंबर पे रख के बनाना है क्योंकि ये हमें बॉर्डर बनाना है तो बॉर्डर को हम कम नंबर पे ही बनाते हैं। तो इस तरह से इस बॉर्डर के लिए मैंने बारह सिलाइयाँ ली है। इस तरह से। और इसमें मेरी आर्म होल से लेके यहाँ तक जो है मेरा इसमें टोटल नाइन्टी सिक्स सिलाइयाँ लगाई हुई है। अगर आप सेम यही साइज़ बनाना चाहते हो, अगर यही इसी वूल में तो तीन पलाई की ओसवाल की वूल है ये। और इस तरह से हम दो फंदे छोड़ के बीच में एक एक फंदा आगे कर लेंगे और इसको इस तरह से निकाल लेंगे। बारह से रोज़ निकालेंगे हम उसकी और फिर उसको इस तरह से पलट के बना लेंगे। इस तरह से दो फंदे के गैप में एक फंदा हमें पलट के इस तरह से उठा लेना है और इस तरह से हम सारा बॉर्डर बना लेंगे और फिर उस सारे फंदे जो है एक एक करके बंद कर लेंगे। इस तरह से मैं इसको पूरा बनाने के बाद फिर आपको दिखाती हूँ। इस तरह से ये मेरा बॉर्डर जो है वो कंप्लीट हो गया है। अब हम इनको एक एक करके फंदे को बंद कर लेंगे। इस तरह से मैं ये सारा फंदे बंद करने के बाद फिर आपको दिखाती हूँ। इस तरह से ये मैंने सारा जो है बंद करके बना लिया है। तो हमारे ये बैक का पार्ट जो है वो पूरा कंप्लीट हो गया है। इस तरह से मैं इसकी अब लेंथ आपको दिखा देती हूँ कि कितनी लेंथ तैयार हुई है इसकी। ये हमारा सिक्सटीन एंड हाफ़ जितना मैंने आपको बताया था उतना ही है। ये सिक्सटीन एंड हाफ़ जो है वो तैयार हो गया। अब हमें जो साइड के जो फंदे हैं, एक बाजू के लिए जो यहाँ पे इस तरह से बारह फंदे जो थे वो हम ले लेंगे इस तरह से यहाँ पे। इस तरह से ये हमने बना लिया और ये वाले फंदे, बारह फंदे जो है वो हम आग, इस तरह से नीडल आगे कर लेंगे।
और इन फंदों को हम इस तरह से उठा लेंगे। यहाँ से फंदों को उठाते टाइम भी हमें ध्यान रखना है कि साइड बीच में या साइड में कोई फंदा छूट ना जाए। इस तरह से अब यहाँ पर भी हमें दोनों साइड से जाली डालनी है तो हम दो फंदे आगे करके इस तरह से दोनों साइड से एक एक जाली डाल देंगे और इसमें भी हम ट्वेंटी सिक्स जाली ही डालेंगे। इस तरह से यहाँ पे भी हम दोनों साइड से जैसे हमने बैक पार्ट बनाया था उसी तरह से बढ़ाते जाएँगे। और इसमें भी दोनों साइड से उतने ही फंदे इंक्रीज़ होंगे तो ये टोटल जो है सिक्सटी फोर फंदे हो जाएँगे इसमें आर्म होल तक आ पहुँचते पहुँचते। जैसे यहाँ पे हमने ट्वेंटी सिक्स जाली डाली हुई है, यहाँ पे भी हम ट्वेंटी सिक्स ही डालेंगे। इस तरह से। और जो खाली फंदा है उसको भी आगे करके दो सिलाइयाँ लगानी होती है। इस तरह से अब हमारे सिक्सटी फोर फंदे हो गए हैं। अब यहाँ से हमें सेवन सिलाइयाँ लगाने के बाद दोनों साइड से एक एक फंदा घटाना है। इस तरह से एक फंदा इस साइड से घटाना है और एक फंदा जो है इस साइड से घटाना है। इसी तरह से हम हर सेवन सिलाई पे जो है एक फंदा दोनों साइड से एक एक फंदा घटा लेंगे और इस तरह से बाजू की जो लेंथ है वो कंप्लीट कर लेंगे। और लास्ट में इस तरह से घटाते तो लास्ट में बाजू में हमारे चालीस फंदे बच जाएँगे। आप बाजू की लेंथ के हिसाब से आप छठी सिलाई में या आठवीं या सातवीं सिलाई में जहाँ जिस तरह से इजी लगता है उस तरह से घटा सकते हैं। इस तरह से ये मैंने पूरी इसकी घटाई कर ली और यहाँ पे फोर्टी फंदे फोर्टी फंदे बचे थे। तो जब मेरी लेंथ कंप्लीट हो गई थी बॉर्डर बनाने के लिए, जो बॉर्डर के जो मैंने ये निकाल के बनाया हुआ है, इसको मैंने सेवन नंबर पे बनाया और पूरी स्वेटर जो है वो दस नंबर पे बनाई हुई है। इस तरह से फिर ये सारे फंदे हम बंद कर लेंगे एक एक करके। इनको ना ही ज़्यादा लूज़ करना है और ना ही ज़्यादा टाइट रखना है।
इस तरह से ये हमारी जो बाजू जो है वो तैयार हो गया है। इन दोनों की जो लेंथ है बराबर ही होगी। इसमें बाजू में भी मैंने नाइन्टी नाइन्टी सिक्स ही सिलाइयाँ लगाई हुई है। जैसे हमने बैक पार्ट में लगाई थी उतनी ही सिलाइयाँ। दोनों दोनों की जो लेंथ है वो मैंने इक्वल रखी हुई है। अब एक बाजू जो है हम दूसरी साइड से निकाल लेंगे। इस तरह से यहाँ से जैसे हमने बारह फंदे वो किए थे, इस तरह से मैंने ये दूसरा बाजू भी बना लिया और इसको यहाँ इस तरह से यहाँ से सिल भी दिया है। अब हमारा बैक पार्ट और दोनों आर्म तैयार हो गए हैं। अब हमें इसकी फ्रंट पार्ट की जो फ्रंट पार्ट्स, फ्रंट के जो दो पार्ट्स बनेंगे वो बनाएँगे, एक इस साइड से और एक इस साइड से। तो सबसे पहले हम एक साइड से ये जो फंदे हैं सिक्सटीन फंदे, इनको हम उठा लेते हैं इस तरह से एक एक करके। कोई भी फंदा जो है वो छूटना नहीं चाहिए। इस तरह से जो वेस्ट धागा लगा हुआ है उसको हम निकाल लेंगे। और जो हमारा फ्रंट पार्ट है उसमें हमारा जो आर्म्स की साइड जो पार्ट है वहीं से हम जाली डालेंगे और दूसरी जो सी जहाँ से ख़त्म हो गया है बॉर्डर उस साइड से हम बटन पट्टी बनाएँगे। तो इस तरह से हमने उस साइड से एक जाली डाल दी है और दो सिलाइयाँ लगा लेंगे, वन टू। और फिर से हम इस साइड से ही जाली डालेंगे, एक जाली इस तरह से, और इस तरह से। इसमें हमारे ट्वेंटी सिक्स ही फंदे इंक्रीज़ होंगे। तो हमारे सिक्सटीन फंदे थे स्टार्टिंग में, तो इसमें आर्म होल की लेंथ तक हमारे फोर्टी टू फंदे हो जाएँगे इस तरह से। अब इस साइड से हमें बटन पट्टी के लिए बनाना है, तो दो फंदे छोड़ के जो तीसरा फंदा है उसको हम जहाँ से हमने फंदों को डबल किया, मतलब बॉर्डर बनाया जहाँ तक, वहाँ तक हम इसको इस तरह से खोल लेंगे इस तरह से। अब इसको हम पलट के बना लेंगे। ये हमारी बटन पट्टी बन रही है।
इस पर मैंने जो डिज़ाइन बताया था आपको, उसमें नाइन फंदों की बटन पट्टी बनाई थी, पर मैं इसमें अगर बड़ों के लिए बनाना है तो आप उसमें नाइन की बना सकते हैं। ये बच्चों की स्वेटर है तो उसमें मैं सेवन फंदों की ही बटन पट्टी बनाऊँगी। पाँच, छः जो छोड़ के सातवां फंदा जो है उसको भी हम इसी तरह से पलट लेंगे। इस तरह से। अब जैसे इस तरह से बनाते हैं तो हमारी जो बटन पट्टी जो है वो बढ़, बड़ी हुई आती है और जो फिर लटक जाती है नीचे। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, पहले ऐसे इस तरह से सिलाई लगा लेंगे, फिर गैरेज की हुक को पीछे करेंगे और जो सात फंदे हमने अभी पलटे थे उसको आगे करके दो सिलाइयाँ लगा लेंगे। वन, और यहाँ पे जाली डाल देंगे एक और दो, और इसको पीछे करके फिर हम नॉर्मल बनाते रहेंगे। तो इसी तरह से जहाँ तक आपको लगता है कि हाँ बटन पट्टी जो है वो लटक रही है, तो या तो <clears throat> पंद्रह सिलाइयों के बाद या बीस सिलाइयों के बाद इस तरह से दो दो सिलाइयाँ जो है उसमें पार्ट में एक्स्ट्रा लगा लेंगे और बटन पट्टी में नहीं लगाएंगे। तो इसी तरह से बनाते हुए हम इसको कंप्लीट कर लेंगे। आर्म होल तक इसकी लेंथ जो है वो कंप्लीट कर लेंगे। और बटन पट्टी को इसी तरह से पलट के बना लेंगे। अगर इस, जैसे अगर आप इसी वूल में बना रहे हो, अगर आपने बटन भी लगाने तो इसमें बटन होल अगर दस नंबर पे बना रहे हो तो बटन होल की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये ऊन थोड़ा स्ट्रेचेबल होती है। तो अगर आपको छोटे बटन लगाने हैं तो आप उसमें आराम से बिना बटन होल के भी लगा सकते हैं। और अगर बड़े बटन होल बन, बड़े बटन लगाने तो उसके लिए आप नॉर्मल जाली के डिज़ाइन का बना सकते हैं। इसमें मुझे नॉर्मल बटन लगाने तो इसमें मैं बटन होल नहीं कर रही हूँ, क्योंकि अगर फिर इसमें बटन होल ज़्यादा लूज़ बनते हैं तो जिससे कि बटन बंद करते हैं वो खुल जाते हैं बार बार। इसके लिए इसको मैं बिना बटन होल के ही बना रही हूँ इस तरह से। फिर से जैसे जो बटन पट्टी के फंदे हैं, सेवन फंदे, उनको हम आगे कर लेंगे और गैरेज की हुक पीछे ही है, इसीलिए ये जो आगे किए हुए फंदे ये नहीं बनेंगे, तो हम दो सिलाइयाँ लगा लेंगे इस तरह से। अब इसको पीछे कर लेंगे और जाली भी डाल लेंगे।
और इस तरह से इसी तरह से बनाते हुए हम आर्म होल तक बना लेंगे। ये हमने आर्म होल तक इसको बना लिया है। अब हमें कोई फंदा इंक्रीज़ नहीं करना है। नॉर्मल हमें बटन पट्टी बनाते हुए इसको प्लेन बना लेना है। पूरे कंप्लीट करने के लिए मैंने इसमें 96 सिलाइयाँ लगाई हैं। जो लास्ट की जो ट्वेल्व सिलाइयाँ हैं उसको मैंने सेवन नंबर पे बनाया और सारे को दस नंबर पे बनाया हुआ है। एट्टी फोर सिलाइयाँ लगाने के बाद जो ट्वेल्व सिलाइयाँ हैं उसको मैंने सात सेवन नंबर पे बना के इस तरह से पलट के एक एक के गैप में जो बटन पट्टी थी उसका तो हमारा एक एक फंदे का गैप था और आगे जो हमने जैसे बॉर्डर में बनाया था दो फंदों के गैप में एक फंदे को पलट लिया है, उसी तरह से बना के इसको कंप्लीट कर लिया है। अब सारे फंदे हम एक एक करके बंद कर लेंगे। इसको भी ना ही ज़्यादा लूज़ रखना है, ना ही ज़्यादा टाइट। लेंथ जो है मैं सभी पार्ट्स की सेम रख रही हूँ। अगर आपको जैसे लगता है कि बाजू थोड़ा छोटे हो रहे हैं तो आप उसकी लेंथ को बढ़ा भी सकते हैं इस तरह से। ये चार साल के बच्चे के लिए स्वेटर है, चार साल की लड़की के लिए। तो इस तरह से ये हमारा एक पार्ट जो है वो बन के तैयार हो गया है। मैं अभी दिखा देती हूँ आपको। दूसरे पार्ट को भी हमें इस यहीं से बनाना है, तो एक बार मैं इस तरह से दिखा देती हूँ आपको कि एक इस तरह से बन के आया है। इस तरह से हमारा एक पार्ट जो है वो बन गया और दूसरा पार्ट हमें बनाना है। तो सेम हमें वैसे ही बनाना है दूसरे पार्ट को भी। इस तरह से हमने इसको लगा लिया दूसरे पार्ट्स के फंदों को भी, और इस साइड से हमने जाली डाली और दूसरे साइड से हमारी बटन पट्टी आएगी। तो इसको भी हमने सेम जैसे हमने पहले वाला पार्ट बनाया सेम वैसे ही बनाना है, पर इसमें अपो जो बटन पट्टी है वो अपोजिट साइड में आएगी, जिस साइड उसके जिस साइड हमने पहले बनाई थी उसके अपोजिट साइड में, इस तरह से। हमने जैसे ये सिक्सटीन फंदे थे इसमें इस तरह जाली डालते हुए इसके फोर्टी टू फंदे हो गए और उन्हीं फोर्टी टू फंदों को हमने पूरा बनाया है। और यहाँ पे हमारी बटन पट्टी आ जाएगी। गैरेज के हुक, जब हम ये फंदे आगे करेंगे तो हमें गैरेज के हुक को पीछे रख रखना है ताकि जो आगे वाले फंदे ना वो वो नहीं बने, जो पीछे वाले हैं वही बने। इस तरह से हम इसको भी पलट, दो फंदों को पलट लेंगे, तीन फंदों को पहले दो फंदे छोड़ देंगे और तीसरे को इस तरह से निकाल लेंगे। इस तरह से।
इस तरह से ये सेम हमारा इस पार्ट की तरह ही बनेगा। हम इसी तरह से इसको बना, ये हमारी आर्म होल तक इसकी लेंथ कंप्लीट हो गई है। अब हम प्लेन इसको बटन पट्टी के साथ बनाते हुए इसकी फुल लेंथ जो है वो कंप्लीट कर लेंगे। सेवन फंदे हम आगे कर लेंगे और गैरेज के हुक को जो है पीछे कर लेंगे। फिर दो सिलाइयाँ लगाएँगे इस तरह से। अगर मशीन बीच में अटक जाती है तो उसको ज़्यादा ज़ोर लगा के आगे नहीं बढ़ाना है। आप इसको निकाल के इस तरह से भी अलग कर सकते हैं, क्योंकि अगर आप ज़्यादा ज़ोर से उसको प्रेस करोगे तो नीडल टूटने का डर रहता है। इस तरह से। इस तरह से हमारे ये सारे पार्ट जो है वो तैयार हो गए हैं। अब जैसे मैंने इसको सिला हुआ है, यहाँ से मैं इसको सिल रही हूँ। नीडल में मैंने धागा डाल दिया है कंट्रास्ट कलर का। आप चाहो तो सेम कलर में भी बना सकते हो, पर मैंने ऐसी डिज़ाइन बनाने के लिए इसको कंट्रास्ट धागे में से इस तरह से सिला है। पहले जाली, इस तरह से जाली जाली से हम इसको सिल लेंगे। आप इसको ऐसे भी रहने से, रहने दे सकते हैं जैसे ये बनाया हुआ है। तो इस तरह से डिज़ाइन या क्रॉस में भी बना सकते हैं, नहीं तो जैसे मैं सिल रही हूँ उसी तरह से, इस तरह से। अब हम इस, इसको बीच में से इन दो, जैसे दो लाइनें इनको एक साथ इस तरह से, एक तरह से इसका क्रॉस क्रॉस बन जाएगा इस तरह से। आप जो भी डिज़ाइन डालना चाहो जिस तरीके से उस तरह से इसको बना सकते हैं। दो दो को फिक्स कर लिया है मैंने।
दूसरे पार्ट को भी मैं इसी तरह से सिलने के बाद फिर आपको दिखाती हूँ और पूरी स्वेटर को सिलने के बाद। इस तरह से ये मैंने पूरी स्वेटर को सिल लिया है और इसमें मैंने पिंक कलर के बटन लगाए हैं और बटन होल के साइड में मुझे इस तरह से लीव्स की तरह डिज़ाइन बनाना है। तो इस तरह से मैंने ग्रीन धागा जो है इस नीडल में डाल लिया है और इसको इस तरह से, इस तरह से, इस तरह से बना लेंगे। आप कोई और जो भी आपको पसंद हो उस तरह की डेकोरेशन इसमें कर सकते हैं। बहुत ही इजी स्वेटर है। इस तरह से। और इस तरह से ये मेरा स्वेटर का डिज़ाइन जो है बनके तैयार हो गया है। इस तरह से इसका बटन भी हमने इस तरह से लगा लिया है। ये जो है मैं बिना बटन होल के ही मैंने इसमें बटन लगाए हैं। अगर आपको मेरे ये स्वेटर का डिज़ाइन अच्छा लगा हो तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक और शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.